क्या आपके चेहरे पर भी इनमें से किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या मौजूद है? क्या आप भी उस क्वेस्ट पर निकल चुके हैं कि एक परफेक्ट प्रोडक्ट हमें मिल जाए जो हमारे चेहरे की इन समस्याओं को फिक्स कर दे? परफेक्ट सीरम जिसमें कोजिक एसिड, अल्फा आर्बुटिन या फिर नाइसिनामाइड है जो कि हमारे चेहरे की वो परेशानी सॉल्व कर दे। तो आप अपनी इस क्वेस्ट को जारी रख सकते हैं क्योंकि आज मैं एक रेमेडियल एक्शन आपको बता रही हूँ जो कि इन सभी परेशानियों से आपकी स्किन को निजात दिला सकता है, आपको खुश कर सकता है। किसी भी प्रकार का dark spot, pigmentation, hyper pigmentation, melasma का बेस आपके चेहरे पर बन रहा है, इसे आप एड्रेस कर सकते हैं और बेहतरीन रिजल्ट्स पा सकते हैं। रेडी एवरीबॉडी? आइए जानते हैं what all needs to be done. नमस्कार और स्वागत करती हूँ अपने पूरे परिवार का उनके अपने चैनल Preity prerna पर। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना जरूर कंसिडर कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि फ्यूचर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सके और जो भी मैजिक मैं यहाँ अपने परिवार के साथ शेयर कर रही हूँ आप भी उनसे अवगत हो सके। आज के वीडियो में मैं आपसे बात कर रही हूँ आपके चेहरे पर आ रही किसी भी प्रकार के डिस्कलरेशन की, अनइवन स्किन टोन की। आपके चेहरे पर हल्के हल्के से फ्रेकल्स आ रहे हैं तो भी आप इस रेमेडियल एक्शन को फॉलो कर सकते हैं और अगर बहुत डार्क क्लाउड बन चुका है तो भी आप इसको फॉलो कर सकते हैं। अगर आप फिलहाल कोई मेडिकेशन अपने लिए फॉलो कर रहे हैं तो भी ये नेचुरल रेमेडी की जा सकती है। अगर आप कोई टॉपिकल क्रीम लगा रहे हैं तो जिस भी समय आप उसका इस्तेमाल करते हैं उसके अलावा आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इफ़ एट ऑल अगर आपको बहुत सिवियर परेशानी है और आप ओरल मेडिकेशन और टॉपिकल मेडिकेशन दोनों कर रहे हैं तो आई वुड इंसिस्ट कि पहले आप उस कोर्स को कंप्लीट कर लीजिए एंड देन आप इसको ट्राई कीजिए, या फिर जैसे आप कंफर्टेबल हैं वैसा ब्लेंड बनाइए। रेमेडियल एक्शन को शुरू करने से पहले मैं स्पष्ट शब्दों में अपने पूरे परिवार से कह देना चाहती हूँ कि अगर आपकी समस्या बहुत सिवियर है, आप बहुत सारे natural remedies अपने लिए ट्राई कर चुके हैं, किसी चीज़ ने आपको रिजल्ट्स नहीं दिए हैं, तो you must go to the dermatologist. Doctors आपको डेफिनेटली इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम का जो एग्जैक्ट रूट कॉज है उस तक पहुंचाएंगे, जिसे फिक्स करते ही ये समस्या आपको रिजल्ट्स दिखाएगी कि बेटर ऑफ आपकी स्किन हो रही है। बट एक चीज फॉर श्योर है कि रूट कॉज तो आपको ढूंढना ही पड़ेगा। It could be stress, it could be hormones, it could be medication, आप गलत प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, आपके आ, कोई अंडरलाइंग प्रॉब्लम है, हेल्थ इशू है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो रही है, आपका सन एक्सपोजर बहुत ज़्यादा है, तो इन सब चीज़ों को आपको समझना पड़ेगा कि आपकी डे टू डे लाइफ की जो भी एक्टिविटीज़ हैं उनमें क्या कॉज हो सकता है। जैसे ही कॉज को फिक्स करेंगे ये चीज़ अपने आप ही सॉल्व हो जाएगी। तो प्लीज़ थोड़ा सा दिमाग लगाइए, थोड़ा जोर डालिए कि क्या प्रॉब्लम हो सकती है और उस पर डेफिनेटली काम कीजिए। फॉर स्टेप नंबर वन, आपको अपने चेहरे को अच्छे से वॉश करना है, लाइक एवरी अदर सिंगल जो भी चीज़ हम अपनी फेस के लिए करते हैं, क्योंकि गंदे कैनवस पर हम कोई भी चीज़ नहीं कर सकते हैं।
अच्छे से अपने चेहरे को अगर आप अगर आप डबल क्लेंजिंग करते हैं, अगर आप मेकअप वेयर करते हैं, तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप पहले ऑयल अच्छे से अपने चेहरे पर लगाइए ताकि वो सारी चीज़ों से डर्ट, पोल्यूशन, पोल्यूटेंट सबसे एकदम you know चिपक जाए और जैसे ही आप फेस वॉश करें वो कम्प्लीटली एक ही वॉश में क्लियर हो जाए। आपको पहले you know wiping करके then micellar water करके and so many different steps जो होते हैं क्लेंजिंग के, वो फॉलो ना करने पड़े। अच्छे से जब आपको इत्मीनान हो जाए, आपका चेहरा क्लीन हो चुका है, इसके पश्चात आपको चाहिए माइक्रोफाइबर टॉवल। देखिए आपके चेहरे पर ऑलरेडी काफ़ी परेशानी है, if at all है, तो आप उसको और you know परेशान नहीं करेंगे, उसको और सेंसिटाइज नहीं करेंगे, तो माइक्रोफाइबर टॉवल का ही इस्तेमाल कीजिए। अच्छे से चेहरे को पैड ड्राई करने के पश्चात आपको लेना है लिकराइस पाउडर यानी कि मुलेठी पाउडर, और इसमें आपको लेना है कच्चा दूध। देखिए आप जो एक चीज़ कर रहे हैं ना, ये कोई रेमेडियल नॉर्मल फेस पैक तो है नहीं, आप इसको एज ए रेमेडी कर रहे हैं, ये एक सोल्यूशन है आपकी परेशानी का, तो आप रॉ मिल्क का ही इंतजाम कीजिए। भाई लाइफ टाइम तो करना नहीं है, है ना। अगर सिर्फ फेस पैक की तरह करेंगे तो कोई भी मिल्क ले सकते हैं, पर क्योंकि ये रेमेडी है तो आप रॉ मिल्क में ही इन्वेस्ट कीजिए। मतलब सिर्फ थोड़ा सा पिंच ऑफ आपको लिकराइस पाउडर लेना है, सिर्फ इतना दूध लेना है कि ये पेस्ट बन जाए और अपने अफेक्टेड एरिया में लगाना है। That's it. इसको लगा के आप रहने दीजिए और अगर हल्का सा सिर्फ एक लेयर भी लगती है पतली सी, सफिशिएंट, उतना ही सफिशिएंट है। लगाकर आप छोड़ दीजिए और skin को इसे ड्रिंक करने दीजिए, एब्जॉर्ब करने दीजिए, because मुलेठी से बेहतर आपकी skin का डिस्कलरेशन फिक्स करने के लिए कोई इंग्रेडिएंट है ही नहीं। कोई भी इस रेमेडियल एक्शन को फॉलो कर रहा है, I would insist कि आप जाकर पढ़िए कि मुलेठी पाउडर ना सिर्फ आपके कंठ की हेल्थ के लिए, आपकी आवाज़ के लिए, अपितु आपकी त्वचा के लिए भी कितना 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 कारगर है। पढ़िए एंड you will understand कि ये कितना पावरफुल है आपकी skin को किसी भी प्रकार के dark spots, डिस्कलरेशन में फिक्स करने के लिए, को फिक्स करने के लिए। And it is really really wonderful. मेरे परिवार के वो सभी लोग जिन्होंने इसको फॉलो किया है और रिजल्ट्स देखे हैं और मैजिक देखे हैं, please write it down in the comment section. ये हमारे परिवार के बाकी लोग जो कि इसको फॉलो करने वाले हैं उनके लिए ग्रेट कॉन्फिडेंस प्रूव हो सकता है। So do help them out. तो अच्छे से आप इसको लगा रहने देंगे फॉर सम टाइम ताकि आपकी skin इसको नेचुरली एब्जॉर्ब कर ले। जैसे ही आपका ये पेस्ट हल्का हल्का सूख जाए, एक्चुअली कंप्लीटली सूख जाए, आपकी skin इसको अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले, इसके बाद एक फेस पैक आपको अपने लिए रेडी करना है जो कि आप इसके ऊपर ही अप्लाई करेंगे। जी हाँ, सबसे पहले तो हमने लिकराइस दे दिया आपकी skin को, रॉ मिल्क दे दिया, जो भी problem है उन सेल्स में स्पेसिफिकली वो एड्रेस होना स्टार्ट हो चुका है। और अब बहुत ही पावरफुल इंग्रेडिएंट्स हम यहाँ पर उसके ऊपर टॉपिकली देंगे ताकि अनदर कॉकटेल उसको मिल सके और वो बहुत अच्छे से अपने आप को हील कर सके।
You all need to understand कि यहाँ पर जितने भी इंग्रेडिएंट्स इस्तेमाल होने वाले हैं ये इंडिविजुअली आपकी skin के लिए कमाल के हैं। तो अगर आप कभी चाहें कि कोई फेस पैक लगाना चाहते हैं या कोई इंग्रेडिएंट अपने चेहरे को you know rejuvenate करने के लिए यूज़ करना चाहते हैं, तो आप इनमें से किसी भी इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल कर सकते हैं and you can see for yourself क्या मैजिक ये आपके लिए कर रहा है। For the preparation of the face pack आपको एक पोटैटो लेना है, जी हाँ आलू, अच्छे से पील कर लीजिए, वॉश कर लीजिए, डाइस कर लीजिए, रैंडमली कट कर लीजिए, नो वरीज, और एक ग्राइंडिंग जार में ले लीजिए। इसी में आपको लेना है हाफ अ टमेटो, जस्ट थोड़ा सा, क्योंकि हमारा जो एसिडिक कंटेंट है पोटैटो का वो सफिशिएंट है, लेकिन फिर भी tomato is just to help out किसी भी तरह का pigmentation जो बहुत स्टबन हो। इसके बाद आपको इसमें लेना है एक चम्मच राइस फ्लावर, यानी कि चावल का आटा। आप डायरेक्टली चावल भी ले सकते हैं, लेकिन चावल का आटा बहुत अच्छे से you know blend हो जाएगा, ईजी होगा हमारे लिए काम करना, इसीलिए हमने यहाँ राइस फ्लावर लिया है। इस सारी चीज़ों को थोड़ा तरल बनाने के लिए आप रोज़ वाटर इसमें ऐड कर सकते हैं और अच्छे से ग्राइंड कर सकते हैं। अब यहाँ मैं आपको एक हैक बताती हूँ कि अगर आप रोज़ वाटर थोड़ा ज़्यादा ले लें, यानी कि थोड़ा सा ज़्यादा तरल इसको आप बना लें, तो आपको काफ़ी अच्छा सा फाइन पेस्ट मिलेगा जिसको आप आइस क्यूब्स की तरह संभाल कर भी रख सकते हैं, यानी कि आपको बार-बार नहीं बनाना पड़ेगा। एक बार बना के आप इसको you know freeze करके रख दीजिए and every single time you want to use, आप सिर्फ एक क्यूब निकालेंगे और उसको गला देंगे और उसके बाद उसको यूज़ कर लेंगे, है ना सिंपल, कितना आसान है। अदरवाइज आप हर बार न्यू बना लीजिए, नथिंग लाइक it, fresh की तो बात ही कुछ और होती है। तो इसको आप ले लेंगे पेस्ट को और डायरेक्टली अपने जो भी प्रॉब्लमेटिक एरिया है, अगर आपके माउथ के अराउंड डार्कनिंग है आप वहाँ लगा लीजिए, pigmentation का इशू है चीक्स पर वहाँ लगा लीजिए, आंखों के आसपास डिस्कलरेशन है वहाँ लगा लीजिए, आप कोई फोरहेड पे है आप वहाँ, तो आप पूरे चेहरे पर जहाँ भी ये समस्या है वहाँ यूज़ कर सकते हैं। देखिए, हम जब भी कोई रेमेडियल एक्शन बताते हैं, कोई प्रॉब्लम एड्रेस करते हैं, तो फोकस फेस होता है, लेकिन ये natural remedies is not only for your face. अगर आपके हाथ में pigmentation है, आपके चेस्ट पे pigmentation है, where ever in your body, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं रेमेडीज़ को फॉर अ लॉन्गर ड्यूरेशन, क्योंकि skin, फेस की skin थोड़ी सॉफ्टर होती है, आसानी से you know चीज़ों को एब्जॉर्ब और, uh, रिजल्ट्स दिखा देती है, लेकिन the rest of the skin is a little bit stubborn, तो आप थोड़ा ज़्यादा ड्यूरेशन के लिए स्ट्रॉन्गर पैक्स बना सकते हैं। तो हमारे इस पावर पैक्ड फेस पैक को प्रिपेयर कर लेने के पश्चात, लगा लेने के पश्चात आप इसको तब तक रहने देंगे जब तक कि ये सूख नहीं जाता। देखिए, पर्पस ये है कि मैक्सिमम टाइम ये आपके चेहरे पर रह सके ताकि वो पोषण आपकी skin को मिले। अगर आपके पास स्प्रे बॉटल वाला, अम, रोज़ वाटर है तो आप हल्का सा स्प्रे करके थोड़ी और देर के लिए भी इसको रहने दे सकते हैं ताकि मैक्सिमम टाइम आपकी skin वो सारे के सारे अच्छे न्यूट्रिएंट्स ले सके और वो जो प्रॉब्लमेटिक चीज़ है आपकी skin पर उसको एड्रेस कर सके।
डन। जब आपको लगे कि सफिशिएंट टाइम आपने अपनी स्किन को दे दिया है इन चीज़ों को एब्जॉर्ब करने के लिए, आप इसको वाइप क्लीन कर लीजिए, अच्छे से ल्यूकवार्म वाटर से अपने चेहरे को वॉश कर लीजिए, पैट ड्राई कर लीजिए माइक्रोफाइबर टॉवल से, नथिंग एल्स। आपके चेहरे पे ऑलरेडी परेशानी है, मैं बता चुकी हूँ, तो प्लीज़ माइक्रोफाइबर टॉवल का ही इस्तेमाल कीजिए। अच्छे से पैट ड्राई करने के बाद आप यहाँ पर यूज़ करेंगे अपना सीरम। इफ़ एट ऑल आप यूज़ कर रहे हैं, आई एम श्योर जो लोग परेशान होते हैं वो कुछ ना कुछ प्रोडक्ट अभी तक ढूंढ चुके होंगे कि भाई इससे pigmentation फिक्स होता है, तो यहाँ पर आप उस सीरम का इस्तेमाल कर सकते हैं, वो तो केमिकल होता है। देखिए, मैंने हमेशा कहा है कि सही ब्लेंड आप लगा सकते हैं natural remedies का, या जो भी जिस भी चीज़ को आप यूज़ कर रहे हैं थॉटफुली, आई डोंट थिंक वो आपको कभी परेशान करेगा। तो यहाँ पर अगर आप, अ, मार्केट बेस्ड प्रोडक्ट यूज़ करना चाहते हैं, अपना सीरम यूज़ करना चाहते हैं, प्लीज़ गो फॉर इट। लेकिन अगर आप कोई ऐसे जन हैं जो कि मार्केट बेस्ड प्रोडक्ट को यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो एब्सोल्युटली फाइन, आप इस जगह पर हल्का सा ग्लिसरीन प्लस, अ, गुलाब जल का ब्लेंड लगा सकते हैं एज सीरम, इसको नेचुरली एब्जॉर्ब होने दे सकते हैं। और इसके बाद आप अच्छे से अपनी स्किन को मॉइस्चराइज कीजिए। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। हमें लगता है natural remedies के बाद कि भाई स्किन तो बहुत अच्छी हो रखी है, अब कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मॉइस्चराइजेशन इज समथिंग जो कि इनडायरेक्टली आपकी त्वचा को अनदर लेवल बेनिफिट्स देती है। तो आप अपनी स्किन को कभी भी कभी भी मॉइस्चराइज मतलब हाइड्रेटेड ना रखें, ये सिचुएशन में ना ले जाएं। Please, it's very important, moisturisation is the key. Done. थोड़ी देर, कहने का मतलब है 5 से 10 मिनट आप वेट कीजिए, वो मॉइस्चर अपनी स्किन को अच्छे से एब्जॉर्ब करने दीजिए और इसके पश्चात आप सनस्क्रीन लगा दीजिए as a last step and you are good to go. इसके बाद दिन भर आपको कुछ नहीं करना है, बस आप सनस्क्रीन रीअप्लाई कीजिए एंड रात को सोते समय अच्छे से अपने चेहरे को वॉश करके, जिस भी फेस वॉश के लिए आप कंफर्टेबल हैं, और अच्छे से मॉइस्चराइजर लगा लीजिए एंड दैट्स इट। आपको कुछ नहीं करना। दिन में एक बार अगर आप इस प्रोसेस को कर लेते हैं, ये फेस पैक और लिकोराइस प्लस मिल्क, आप देखेंगे आपकी स्किन पर विद इन फ्यू वीक्स बहुत खूबसूरत रिजल्ट्स आ रहे हैं। Answering few questions around the remedy, क्या हर दिन करें? अगर कर सकते हैं तो हमने कोई ऐसा इंग्रेडिएंट यूज नहीं किया है जो कि आपकी स्किन को परेशान करे। हाँ, टमाटर का इस्तेमाल हो रहा है which is a mild acid, जो कि काफ़ी एक्टिव है आपकी स्किन के लिए, तो आप चाहे तो ऑल्टरनेट डेज कर लीजिए, रोज ना करते हुए। एंड ये रेमेडियल एक्शन आप तब तक करेंगे जब तक कि आपको रिजल्ट्स विजिबली दिखने ना शुरू हो जाए। बच्चों के लिए I will not recommend this remedial action क्योंकि थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग होगा और बच्चों को pigmentation होते भी नहीं in the first place. As a refreshing face mask कभी कभार लगाना चाहें बिल्कुल किया जा सकता है, नो वरीज एट ऑल। क्या ये बहुत ही स्टबन मेलास्मा में काम करेगा?
देखिए, मैंने आपसे कहा किसी भी तरह का डिस्कलरेशन, किसी भी तरह का अनइवन स्किन टोन पर ये काम करता है, लेकिन melasma is a very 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 strong remedy, मतलब प्रॉब्लम जिसकी रेमेडी शायद नेचुरल चीज़ों से आपको ना मिले, लेकिन कोशिश नहीं रुकनी चाहिए। आप अपना जो भी मेडिकेशन वगैरह कर रहे हैं वो कीजिए, साथ साथ आप इसको फॉलो कर सकते हैं। आपकी स्किन कभी भी आपको डल प्रतीत नहीं होगी, मेडिकेशन के साइड इफेक्ट्स नहीं होंगे and you will have great results for your skin. Also मैं हमेशा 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 मेंशन करना चाहती हूँ कि टॉपिकल एप्लीकेशंस, ओरल आप अपने आप को कैसे फिक्स रख रहे हैं अच्छा खान पान के साथ, इसके अलावा भी बहुत सारी पैरेलल चीज़ें होती हैं जो कि जिनका ख्याल आपको रखना पड़ता है। जैसे कि आप एक्सरसाइज कीजिए, जब आपको पसीना आएगा, आपके पोर्स हमेशा एक्टिव रहेंगे, क्लीन रहेंगे, तो ये समस्या जल्दी सॉल्व होगी। आप रॉ फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स का सेवन कीजिए। देखिए, रॉ फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स के ऊपर अगर कभी भी pigmentation मेलाज्मा के ऊपर मैं कोई बुक लिखूं या कुछ लंबा एस्से लिखना चाहूँ आप लोगों के लिए, तो आई मेक श्योर कि उसमें एक बड़ा सा चैप्टर सिर्फ इसी चीज़ का होगा कि आप रॉ फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स खाइए। शायद ये चीज़ अकेले इन चीज़ों को फिक्स कर सकती है, ये इतनी ताकतवर है। तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप raw fruits and vegetables and very less, in fact no processed food खाइए जब भी आप ये रेमेडियल एक्शन अपने लिए कर रहे हैं। स्किन को मॉइस्चराइज रखना और सनस्क्रीन का सही और टाइमली इस्तेमाल करना, ये भी आपको बहुत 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 हेल्प कर सकता है इस रेमेडियल एक्शन को मल्टीपल फोल्ड रिजल्ट्स देने के लिए। तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप ये सारी चीज़ें अपने लिए कर रहे हैं और इस रेमेडियल एक्शन से अपने लिए गजब के रिजल्ट्स पा रहे हैं। आई रियली होप कि मेरे पूरे परिवार को ये प्रस्तुति पसंद आई होगी, समझ आई होगी और जैसा बताया गया है आप इसको एग्जैक्टली अपने लिए फॉलो करेंगे। जब रिजल्ट्स मिले तो वापस आके हमें अवश्य बताइएगा। We would love and we would wait for your beautiful comments. मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगले वीडियो में। Till then take really good care of yourself and know for sure you are wonderful. आपके चेहरे के वो दाग, वो जो भी discolouration and everything, that's not you, lots of love.